नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Dhanraj shorthand academy steno classes में। दोस्तों, आज का हमारा डिक्टेशन है देश के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न से सम्मानित महर्षि डॉक्टर Dhondo keshav karve, प्रसिद्ध समाज सुधारक। कुल शब्द छह सौ चौंतीस, गति सौ शब्द प्रति मिनट। डिक्टेशन स्टार्ट होगी पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। महर्षि डॉक्टर Dhondo keshav karve प्रसिद्ध समाज सुधारक थे। विराम। उन्होंने महिला शिक्षा और विधवा विवाह में महत्वपूर्ण योगदान किया। उन्होंने अपना जीवन महिला उत्थान को समर्पित कर दिया। उनके द्वारा मुंबई में स्थापित एस एन डी टी महिला विश्वविद्यालय भारत का प्रथम महिला विश्वविद्यालय है। वे वर्ष अठारह सौ उन्नीस से उन्नीस सौ चौदह तक पुणे के फार्ग्यूसन कॉलेज में गणित के अध्यापक थे। उन्हें वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन में भारत रत्न से सम्मानित किया गया। विराम। पैरा। इनका जन्म महाराष्ट्र के मरुड़ कस्बे में एक गरीब परिवार में हुआ था। पिता का नाम श्री केशव पंत और माता का नाम लक्ष्मीबाई। विराम। आरंभिक शिक्षा मुरुड में हुई। पश्चात सतारा में दो ढाई वर्ष अध्ययन करके मुंबई के रॉबर्ट मनी स्कूल में दाखिल हुए। विराम। अठारह सौ चौरासी में उन्होंने मुंबई विश्वविद्यालय से गणित विषय लेकर बीए की परीक्षा उत्तीर्ण की। विराम। बीए करने के बाद वे एल्फिंस्टन स्कूल के अध्यापक हो गए। महर्षि कर्वे का विवाह पंद्रह वर्ष की आयु में ही हो गया और बीए पास करने तक उनके पुत्र की आयु ढाई वर्ष हो चुकी थी। विराम। गोपाल कृष्ण गोखले के निमंत्रण पर अठारह सौ इक्यानवे में वे पूना के प्रख्यात फर्ग्यूसन कॉलेज में प्राध्यापक बन गए। यहाँ लगातार तेईस वर्ष तक सेवा करने के उपरांत उन्नीस सौ चौदह में उन्हें अवकाश ग्रहण किया। विराम। पैरा। भारत में हिंदू विधवाओं की दयनीय और शोचनीय दशा। महर्षि कर्वे मुंबई में पढ़ते समय ही विधवा विवाह के समर्थक बन गए थे। विराम। उनकी पत्नी का देहांत भी उनके मुंबई प्रवास के बीच हो चुका था। अतः ग्यारह मार्च अठारह सौ तिरानवे ईस्वी को उन्होंने गोड़ाबाई नामक विधवा से विवाह कर विधवा विवाह संबंधी प्रतिबंध को चुनौती दी। विराम। इसके लिए उन्हें घोर कष्ट सहने पड़े। विराम। मुरुड में उन्हें समाज बहिष्कृत कर दिया गया।
उनके परिवार पर भी प्रतिबंध लगाए गए। महर्षि कर्वे ने विधवा विवाह संघ की स्थापना की, किंतु शीघ्र ही उन्हें पता चल गया कि इक्के दुक्के विधवा विवाह करने अथवा विधवा विवाह का प्रचार करने से विधवाओं की समस्या हल होने वाली नहीं है। विराम। अधिक आवश्यक यह है कि विधवाओं की और शिक्षित बनाकर उनको उनके पैरों पर खड़ा किया जाए। विराम। काशी के बाबू शिवप्रसाद गुप्त जापान गए थे और वहाँ के महिला विश्वविद्यालय से बहुत प्रभावित हुए थे। जापान से लौटने पर 1915 में गुप्त जी ने उक्त महिला विश्वविद्यालय से संबंधित एक पुस्तिका महर्षि कर्वे को भेजी। विराम। उसी वर्ष दिसंबर में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का मुंबई में अधिवेशन हुआ। विराम। कांग्रेस अधिवेशन के साथ ही नेशनल सोशल कॉन्फ्रेंस का अधिवेशन होना था, जिसके अध्यक्ष महर्षि कर्वे चुने गए। विराम। गुप्त जी द्वारा प्रेषित पुस्तिका से प्रेरणा पाकर महर्षि कर्वे ने अपने अध्यक्षीय भाषण का मुख्य विषय महाराष्ट्र में महिला विश्वविद्यालय को बनाया। विराम। महात्मा गांधी ने महिला विश्वविद्यालय की स्थापना और मातृभाषा के माध्यम से शिक्षा देने के विचार का स्वागत किया। विराम। इसी बीच बम्बई के प्रसिद्ध उद्योगपति सर विट्ठलदास दामोदर ठाकरसी ने विश्वविद्यालय को पंद्रह लाख रुपए दान दिए। विराम। पैरा। सन 1936 में गांवों में शिक्षा के प्रचार के लिए महर्षि कर्वे ने महाराष्ट्र ग्राम प्राथमिक शिक्षा समिति की स्थापना की, जिसमें धीरे धीरे विभिन्न गांवों में 40 प्राथमिक विद्यालय खोले। विराम। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद यह कार्य राज्य सरकार ने संभाल लिया। विराम। सन 1915 में महर्षि कर्वे द्वारा मराठी भाषा में रचित आत्मचरित नामक पुस्तक प्रकाशित हो चुकी थी। विराम। 1942 में काशी हिंदू विश्वविद्यालय ने उन्हें डॉक्टर लिट की उपाधि प्रदान की। उन्नीस सौ चौवन में उनके अपने महिला विश्वविद्यालय ने उन्हें एलएलडी की उपाधि दी। 1955 ईस्वी में भारत सरकार ने उन्हें पद्म भूषण से अलंकृत किया और 100 वर्ष की आयु पूरी हो जाने पर उन्नीस में मुंबई विश्वविद्यालय ने उन्हें एलएलडी की उपाधि से सम्मानित किया। उन्नीस सौ अट्ठावन में भारत के राष्ट्रपति ने उन्हें देश के सर्वोच्च सम्मान Bharat Ratna से विभूषित किया। भारत सरकार के डाक तार विभाग ने इनके सम्मान में एक डाक टिकट निकालकर इनके प्रति अपनी श्रद्धा प्रकट की थी। विराम। देवासी आदर से उन्हें महर्षि कहते थे। विराम। 9 नवंबर उन्नीस सौ बासठ को 104 वर्ष की आयु में महर्षि कर्वे को शरीरांत हो गया। विराम। उम्मीद करते हैं आप सभी को डिक्टेशन पसंद आई होगी। तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। और आप हमें कमेंट करके यह भी बताएं कि हम आगे इसी तरह की डिक्टेशन जारी रखें या और कोई विषय पर डिक्टेशन बोलें। विराम।